Hello guys, welcome back to our pathology knowledge channel. Guys, आज के इस वीडियो में मैं कुछ एचआईवी के लक्षण के बारे में बात करूंगा। आज मैं कुछ एचआईवी के सिम्टम्स आपको बताऊंगा कि एचआईवी होने के बाद अर्ली टाइम पे क्या-क्या सिम्टम्स दिखते हैं, फर्स्ट स्टेज में क्या-क्या सिम्टम्स दिखते हैं और एचआईवी एड्स में तब्दील होने पे क्या-क्या सिम्टम्स दिखते हैं, ये सारी जानकारी मैं आपको इसमें देने वाला हूं। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बस छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखिए, एचआईवी एक खतरनाक बीमारी है जो ह्यूमन इम्यून डेफिशिएंसी के नाम से जानी जाती है, जो रेट्रोवायरस से फैलने वाली बीमारी है। इसके लिए मैंने दूसरा भी वीडियो बना रखा है जिसमें डिटेल्स में बता रखी है सारी चीज़ें, बट उसमें मैंने सिम्टम्स की बात नहीं करी थी, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बेसिकली एचआईवी फैलता कैसे है? एचआईवी अगर आप किसी एचआईवी इन्फेक्टेड व्यक्ति के साथ असुरक्षित यौन संबंध बनाते हैं, मीन्स अगर आप सेक्स करते हैं तो एचआईवी होने के चांसेस आपको रहते हैं। या फिर किसी एचआईवी इन्फेक्टेड व्यक्ति के द्रव्य मटेरियल के संपर्क में आप आते हैं तो भी आप इस खतरनाक बीमारी से ग्रस्त हो सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसके लक्षण की, यानी जो एक्यूट इन्फेक्शन होता है, जो अर्ली इन्फेक्शन होता है, तो उसके बाद आपको कब लक्षण इसके दिखने को मिलते हैं। देखिए, अगर आप इन्फेक्टेड होते हैं उसके बाद दो सप्ताह से छह सप्ताह के बाद आपको ये जो सिम्टम्स हैं, जो लक्षण हैं, वो दिखने को मिल सकते हैं, जिसमें आपको फीवर आना, लगातार फीवर आना, आपको मेडिसिन से भी फीवर ठीक नहीं होना, आपको एक दिन छोड़ के एक दो एक दिन बाद फीवर आना, या फिर कंटिन्यूस आपको फीवर आना। और मेडिसिन से इस फीवर, ये फीवर इसलिए ठीक नहीं होता है क्योंकि जो ये वायरस होता है एचआईवी का, ये जो इम्यून सिस्टम होता है हमारा, रोग प्रतिरक्षा प्रणाली होती है, उसको ही खत्म कर देता है, धीरे धीरे उसको कमजोर कर देता है, जिससे फीवर ठीक नहीं होता है। दूसरा, इसमें आपको रात में सोते टाइम पसीना आएगा। इसके जो सिम्टम्स हैं, इसमें रात में आपको सोते टाइम बहुत ज़्यादा पसीना आता है, बहुत ज़्यादा बेचैनी होती है और ठंड लगती है, बहुत ठंड महसूस होती है, क्योंकि बॉडी का इम्यून सिस्टम इतना कमज़ोर पड़ जाता है जिससे ठंड महसूस होती है। बॉडी पे रेड रेड कलर की कुछ चिकत्ते टाइप के भी पड़ने लगते हैं, वो भी इम्यून सिस्टम की पावर खत्म होने की वजह से होता है। हड्डियों या जोड़ों में दर्द होना, बेसिकली ये भी एक इम्यूनिटी पावर कम होने की वजह से आप अगर कुछ काम नहीं भी करते हैं तब भी आपके जोड़ों में बहुत ज़्यादा दर्द होना, मांसपेशियों में खिंचाव सा होना, ये भी एक एचआईवी का सिम्टम होता है। दूसरा, गले में खराश टाइप की होना, गले में दर्द होना, ये कंटिन्यूस रहता है। जैसे नॉर्मली आपका कभी अगर होता है तो वो ज़रूरी नहीं है आपका एचआईवी का सिम्टम हो, बट अगर आपको कंटिन्यूसली ये प्रॉब्लम रह रही है तो आपको एक बार एचआईवी टेस्ट जरूर करा लेना चाहिए। दूसरा, अगर आपका कंटिन्यूसली वजन कम हो रहा है तो, तो भी आपको एचआईवी टेस्ट करा लेना चाहिए। आपके जो नेल हैं, जो नाखून हैं, वो पीले पड़ रहे, पीले पड़ने के साथ साथ वो अगर झड़ने से लगे हैं तो भी आपको एक बार अपना एचआईवी टेस्ट करा लेना चाहिए। ये भी एक एचआईवी का सिम्टम होता है। अगर आप किसी काम पे या किसी भी चीज पे ध्यान एकत्रित नहीं कर पा रहे हैं तो भी आपको एचआईवी टेस्ट करा लेना चाहिए। ये जो सिम्टम्स हैं ये आपके अर्ली इन्फेक्शन पे दिखने को मिलते हैं, एक्यूट इन्फेक्शन में दिखने को मिलते हैं। इसके जो दूसरी स्टेज होती है वो असिम्प्टोमेटिक होती है, यानी उसमें कोई सिम्टम नहीं देखने को मिलते हैं। और इसकी जो थर्ड स्टेज होती है उसको लेट स्टेज के नाम से जानते हैं, या उस एक ऐसी स्टेज होती है जिसको लास्ट स्टेज भी बोल सकते हैं, जब आपकी एचआईवी एड्स में तब्दील हो जाती है, जब आपकी जो सेल्स हैं, जो सीडी सेल्स हैं, जो सीडी फोर सेल्स हैं, जो टी लिम्फोसाइट या हेल्पर सेल्स हैं, वो जब आपकी नॉर्मल लिमिट से काफ़ी कम हो कम हो जाती हैं, जब लेस देन आपके 200 रह जाती हैं तो उसको लेट स्टेज बोला जाता है। और उसमें अगर देखा जाए तो उसमें आपको तेज फीवर, आप आंखों से धुंधलापन दिखाई देना, रात में बहुत ज़्यादा पसीना आना, बेचैनी से होना, नींद नहीं पड़ना, ये सारी समस्याएं दिखने को उसमें मिलती हैं। या फिर डायरिया हो जाना, डायरिया मतलब आपका पेट खराब होना, कुछ भी खाते हैं तुरंत आपको लूज मोशन से चालू हो जाते हैं, एक डायरिया जैसी शिकायत आपको अगर हो रही है और ये कंटिन्यूसली हो रही है तो भी आपको एचआईवी टेस्ट करा लेना चाहिए। सूखी खांसी होना, अगर सूखी खांसी आ रही है आपको कंटिन्यूसली और आपके जो जीभ पर या फिर फेस पर वाइट वाइट से धब्बे टाइप के अगर पड़ रहे हैं तो भी आपको एचआईवी टेस्ट करा लेना चाहिए। तो ये सब एचआईवी के सिम्टम्स हैं। अगर इनमें से कोई भी सिम्टम्स आपको नज़र आता है तो आपको एक बार अपना एचआईवी टेस्ट जरूर करा लेना चाहिए। और अगर आप इसके बारे में, इसके टेस्ट के बारे में डिटेल्स में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसका हमारा दूसरा वीडियो है, आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। और इसके बारे में और भी जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक मिलेगा, आप वहां पे विजिट कर लीजिए, वहां से आप इसके बारे में डिटेल्स में जानकारी ले पाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, have a nice day, bye.